प्यारे बच्चों, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ईटिंग टुगेदर। बच्चों, हर कोई तो अपने घर में अकेले अकेले ही खाता है। आप चाहे अकेले कितना भी अच्छा भोजन करें, वो बात नहीं आती है जब हम एक साथ बैठ के खाते हैं। तो एक साथ खाने का मज़ा ही कुछ और है। आप लोग जब पिकनिक पे जाते हैं या किसी जगह आपको स्कूल की तरफ से कोई टूर है, हाँ, वहाँ जाते हैं, एक्सकर्शन टूर है, तो हमने तो देखा है बच्चे कितना खुश होते हैं, अपने बैग से कुछ चिप्स निकालते हैं, केक निकालते हैं, नमकीन निकालते हैं, बिस्किट निकालते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो अपने घर से वो लेके आते हैं और एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, खाते हैं and they enjoy a lot. उस वक्त बच्चों के चेहरे पर जो खुशी होती है ना, वो देखने लायक होती है। तो एक साथ खाने का मज़ा बिल्कुल अलग है। तो ऐसे ज़िंदगी में बहुत से मौके आते हैं जब हम एक साथ बैठ के खाते हैं। भाई बर्थडे पार्टी है, आप देखें एक साथ खाते हैं लोग, शादी ब्याह उसमें एक साथ खाते हैं, पिकनिक है उसमें एक साथ खाते हैं, कम्युनिटी लंच है उसमें एक साथ खाते हैं, फेस्टिवल्स है उसमें हम एक साथ खाते हैं, स्कूलों में मिड डे मील होता है उसमें हम एक साथ खाते हैं। तो ऐसे बहुत से मौके होते हैं जब हम एक साथ खाते हैं। एक त्यौहार है जो पूरे देश में मनाया जाता है लेकिन नाम अलग-अलग होता है। अब जैसे होली है तो पूरे देश में उसका नाम होली है, दिवाली है तो पूरे देश में दिवाली है, लेकिन जनवरी के महीने में एक त्यौहार ऐसा होता है जो पूरे देश में मनाया जाता है लेकिन अलग-अलग जगहों पर उसके नाम, उसका नाम अलग होता है। पंजाब में लोहड़ी है, आप चले जाएं पूर्वी उत्तर प्रदेश में तो खिचड़ी बोलेंगे, आप उड़ीसा में चले जाएं तो उसको मकर संक्रांति बोलते हैं, कहीं पर उसको पोंगल बोलते हैं। तो अलग-अलग जगह पर उसका नाम अलग-अलग है। और आसाम के अंदर उसको बिहू कहा जाता है। बिहू, बिहू क्या है? आसाम का सबसे बड़ा त्यौहार है, सबसे बड़ा त्यौहार है। और ये फोर्टीन्थ और फिफ्टींथ जनवरी को मनाया जाता है, यानी ये आसाम कैलेंडर का दसवां महीना है। ये समझ ले, आसाम कैलेंडर का दसवां महीना है।
तो अभी आपने देखा, मैं आपको बता रहा था बिहू फेस्टिवल के बारे में। बिहू कहाँ मनाया जाता है? आसाम में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? Fourteenth and fifteenth of January. और इस दो दिन हो गया ना, फोर्टीन फरवरी और फिफ्टींथ फरवरी, दो दिन। तो फोर्टीन्थ फरवरी को जो ये मनाते हैं उसको यूरुका कहा जाता है, यूरुका। और इस दिन क्या करते हैं लोग, एक टेम्प्रोरी घर जैसा बनाते हैं। ये देखिए, ये आपको दिख रहा है, जिसको हम भेला घर कहते हैं, ठीक है। तो ये टेम्प्रोरी शेड है, ये घास है, बम्बू है, इससे इसको तैयार किया जाता है, इस भेला घर को। तो ये कब तैयार होता है? यूरोका के दिन, U R U K A, Uruka. तो यूरोका क्या है? बिहू फेस्टिवल का पहला दिन। मैंने आपको कहा कि बिहू फोर्टीन्थ जनवरी और फिफ्टींथ जनवरी, दो दिन बिहू का त्यौहार मनाया जाता है। जो पहला दिन होता है फोर्टीन्थ जनवरी, उसको यूरुका कहा जाता है। और उस दिन एक टेम्पोररी शेड घास और बम्बू से तैयार किया जाता है। और इस दिन ये यहाँ के लोग, आसामी लोग, बिहू के पहले दिन, यूरुका के दिन, एक कम्युनिटी फीस्ट करते हैं, सामुदायिक भोज, इकट्ठे इकट्ठे पकाना, इकट्ठे खाना, यानी eating, cooking together and eating together, दोनों बातें होती हैं। तो इसमें ये लोग क्या पकाते हैं? वहाँ एक कॉमन राइस होता है जिसको बोरा कहा जाता है, इसको बोरा कहा जाता है। तो वो कॉमन वैरायटी है वहाँ की, आसाम की। और इसको ये लोग पहले क्या करते हैं, इसको पानी में भिगा देते हैं और उसके बाद इसको बड़े, खूब बड़े बर्तन में इसको पानी गर्म करते हैं। जब पानी खौलने लगता है तो ये भीगा हुआ चावल उसमें डाल देते हैं। और उसके बाद क्या करते हैं कि चावल डालने के बाद इसमें केले की पत्तियों से उसको ढक देते हैं और कुछ देर के बाद वो चावल तैयार हो जाता है। ठीक है, तो इसको ये लोग कहते हैं चीवा राइस। जब पक जाता है ना, उसको चीवा राइस कहते हैं। तो इस चावल को किन चीज़ों से ये खाते हैं? ये उसको मीट, फिश और वेजिटेबल, मीट, फिश और वेजिटेबल तैयार करते हैं और उसके साथ इस चीवा राइस को खाते हैं। तो आपको मालूम होना चाहिए कि बिहू आसाम का बहुत ही इम्पॉर्टेंट फेस्टिवल है, ठीक है। और ये कब मनाया जाता है? When it is celebrated on fourteenth and fifteenth of January. इसमें मैंने एक वर्ड यूज किया था Uruka. Uruka is the first day of Bihu and on this day people make a temporary shed of grass and bamboo. उसी को हम भेला घर कहते हैं। तो अगर आपसे कोई पूछे कि what is भेला घर, तो भेला घर is a temporary shed made from grass and bamboo. Uruka क्या है? Uruka is the first day of the of Bihu. This day people make community feast. और मैंने आपको बताया कि ये कम्युनिटी फिस्ट में क्या पकाते हैं, ये चावल पकाते हैं और चावल जब वो बड़े बर्तन में डालते हैं पकने के लिए तो केले के पत्ते से उसको ढाक देते हैं। इसके अलावा वेजिटेबल्स बनाते हैं, मीट बनाते हैं और फिश बड़े शौक से ये लोग फिश भी बनाते हैं। मैंने आपको एक वर्ड और यूज़ किया था राइस के बारे में, बोरा। What is Bora? Bora is a common variety of rice used in Assam. तो ये आपने बिहू के बारे में, और ये समझ लीजिए कि वैसे तो भारत का जितना भी फेस्टिवल्स है, होली है, दिवाली है, ये सब आप देख रहे हैं कि मकर संक्रांति है, कहीं ना कहीं हमारे क्रॉप के साथ ये जुड़े होते हैं, ठीक है। और बिहू के समय भी वो राइस का जो क्रॉप है वो तैयार हो जाता है, क्योंकि भारत तो गांवों का देश है ना, कृषि प्रधान देश है, तो कहीं ना कहीं हमारे जो भी त्यौहार वगैरह हैं वो हमारे फसलों के साथ उनका जुड़ाव है। देखो बेटा, ऐसा है कि हमारे देश में बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको पेट भर के भोजन नहीं मिल पाता है।
तो हमारे देश की सुप्रीम कोर्ट ने एक डिसीज़न दिया। वो डिसीज़न ये था कि बच्चों को जो भोजन है बच्चों के लिए, वो हर बच्चे का राइट है। हर बच्चे का राइट है। जब हम लोग पढ़ा करते थे तब ये चीज़ें नहीं थी, लेकिन भाई बहुत सारी चीज़ें नहीं थी, नई चीज़ें बहुत आ गई हैं। हम जैसे जैसे प्रोग्रेस करते हैं, नए विचार भी आते हैं। अगर कोई गलत चीज़ थी तो उसमें सुधार भी होता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा एक डिसीज़न दिया कि मिड डे मील जो है वो हर बच्चे का राइट है और ये स्कूलों में बच्चों को दिया जाता है। कब तक? एलिमेंट्री एजुकेशन तक इसको सब बच्चों को मिड डे मील दिया जाता है। ठीक है, तो इसको, इसका डिसीज़न किसने दिया था? इसका डिसीज़न दिया था सुप्रीम कोर्ट ने। देखिए मैं थोड़ा सा इसको पढ़ देता हूँ। Many children in our country are not able to get even one full meal every day. यानी एक दिन में भरपेट उनको खाना नहीं मिलता। Many of them go to school empty stomach, खाली पेट जाते हैं, एंड कैन नॉट स्टडी प्रॉपरली. जब आप खाली पेट होंगे तो आप ठीक से कैसे पढ़ सकते हैं, सवाल ही नहीं है। Some years ago the highest court of our country, highest court क्या है हमारे देश का? Supreme court. The highest court of our country gave an important decision. All children up to elementary school should be provided with hot cooked food. This is the right of every child. तो ये मिड डे मील है। तो ये मिड डे मील के बारे में आप जान गए। आप ये जान गए कि ईटिंग टुगेदर क्या होता है, किन किन मौक़ों पर हम एक साथ खाते हैं। फिर आपने जाना कि बिहू क्या है। बिहू एक फेस्टिवल है, कहाँ मनाया जाता है? आसाम में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? फोर्टीन्थ एंड फिफ्टींथ जनवरी को मनाते हैं। और उसमें जो पहला दिन है वो यूरुका होता है। आपने देखा कि उसमें वो भेला घर बनाते हैं, टेम्प्रोरी शेड है, और एक साथ पकाते खाते हैं। आपने देखा कि क्या पकाते हैं, क्या खाते हैं। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि न सिर्फ ये सिर्फ पकाते खाते हैं, बल्कि ये लोग उस दिन एक साथ खूब डांस करते हैं और गाना गाते हैं, and they enjoy the festival. ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.